Hello everyone, welcome back to my YouTube channel You and Biology. आज हम पढ़ेंगे Endoplasmic reticulum. तो बेसिकली Endoplasmic reticulum पार्ट होता है साइटोप्लाज्मिक वैक्यूलर सिस्टम का, जो फर्स्ट ऑब्जर्व किया था गार्नियर ने। इन्होंने इसको नाम दिया था एर्गेस्टोप्लाज्म। जो टर्म थी बेसिकली Endoplasmic reticulum वो कोइन की थी के आर पोर्टर ने। उन्होंने क्या बोला था कि ये एक well developed electron microscopic network है interconnected cisternae, tubules and vesicles का, जो प्रेजेंट होता है throughout the cytoplasm, specially in the endoplasm. Absent होता है ये प्रोकैरियोट्स के अंदर, प्रेजेंट होगा ऑल the eukaryotes के अंदर। एक्सेप्शन है germinal cells and mammalian RBCs. Basically क्या होता है कि जो डेवलपमेंट होगी ईआर की वो डिपेंड करेगी metabolic state and different stage of differentiation of cell. जैसे कि एब्सेंट हो जाएगा फ्रॉम एम्ब्रियोनिक सेल से and well develop fully differentiated हो जाएगा मेटाबॉलिकली एक्टिव सेल्स, जैसे कि acinar cells of pancreas, hepatocytes यानी कि लीवर की सेल्स के अंदर। टू टाइप्स का हमें देखने को मिलता है on the basis of metabolic state of cells और एब्सेंस और presence of ribosomes. SER and RER. SER is also known as agranular ER, RER is also known as granular ER. Endoplasmic reticulum, ribosome जिसमें एब्सेंट होगी, जिसका सरफेस स्मूथ होगा, स्मूथ Endoplasmic reticulum, जिसका सरफेस रफ होगा यानी कि राइबोसोम्स प्रेजेंट होंगे, rough endoplasmic reticulum. Mainly near the cell membrane present होता है, ये हमारा नियर द न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। ट्यूब्यूल से बना होता है, ये हमारा सिस्टर्नी से बना होता है। ये उन सेल्स में मिलेगा जहाँ पे सिंथेसिस होगी लिपिड की, स्टेरॉइड्स, ग्लाइकोजन्स की, जैसे कि एडिपोसाइट्स, इंटरस्टिशियल सेल्स। ये प्रोटीन सिंथेसिक सिंथेसिंग जो सेल होंगी उनके अंदर मिलेगा acinar cells, goblet cell, plasma cells, Nissl granules, endocrine cells. और जो बेसिकली लीवर सेल्स में S C R and E R हमें दोनों देखने को मिलते हैं। अब आता है हमारा ultrastructure ऑफ ई आर। तीन टाइप के एलिमेंट हमें देखने को मिलेंगे इसके अंदर, cisternae, vesicles and tubules. Basically cisternae narrow होंगे, टू लेयर्ड होंगे, अनब्रांच्ड होंगे, नियर द न्यूक्लियस प्रेजेंट होंगे, इंटरकनेक्टेड भी हो सकते हैं। एंड बेसिकली क्या होगा, राइबोसोम जो इसके साथ अटैच है, राइबोसोम सरफेस पे इसके प्रेजेंट होंगे तो वो कंटिन्यू करेंगे ई आर के साथ में, एंड एक ई आर के साथ में अटैच होंगे एक ग्लाइकोप्रोटीन से, जिसको नाम दिया है इन्होंने राइबोफोरिन का। ये अबंडेंट होंगे, ज़्यादा नंबर में होंगे प्रोटीन फॉर्मिंग सेल में। बेसिकली ये हमारा सिस्टर्नी है, इसके अंदर राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं। इसकी जो ये लेयर है उनको लेमिनी बोला गया है। क्या होता है इसके अंदर दो फेज होते हैं, cytoplasmic phase and luminal phase. जो साइटोप्लाज्मिक फेज होगा उसके अंदर राइबोसोम, उसके ऊपर राइबोसोम प्रेजेंट होगी। जो लुमिनल फेज होगा वो टुवार्ड्स होगा सिस्टर्नल स्पेस के पास में। देन आता हमारा वेसिकल, ओवल होंगे या स्फेरिकल हो सकते हैं, इसके पास भी राइबोसोम प्रेजेंट होंगे। ये स्कैटर्ड होंगे साइटोप्लाज्म के अंदर, और ये किसके अंदर ज़्यादा होंगे, अब इसके पास राइबोसोम्स हैं तो ऑब्वियस सी बात है ये हमारे प्रोटीन फॉर्मिंग सेल के अंदर मिलेंगे।
देन आता है हमारा ट्यूब्यूल्स। ट्यूब्यूल्स बेसिकली हमें ये ट्यूब्यू ट्यूबुलर स्ट्रक्चर होते हैं, ब्रांच होते हैं, वाइड होते हैं और ये क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं नियर द सेल मेम्ब्रेन. अब इनके ऊपर क्या है, राइबोसोम नहीं है, तो ये किसकी एस ई आर के साथ में इनका इंटरेक्शन होगा, यानी कि एस ई आर हमारा ट्यूबुलर से बना होता है, विदाउट राइबोसोम होंगे। कहाँ प्रेजेंट होंगे ये ज़्यादा, स्टीरोइड्स लिपिड फॉर्मिंग सेल के अंदर, ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म के अंदर। तो हमने देखा कि ई आर जो है वो तीन टाइप का है, तीन तरह से उसके जो एलिमेंट्स मिलते हैं, सेम सेल में प्रेजेंट हो सकते हैं और वो इंटरकनेक्टेड होंगे एक दूसरे से, बट वो कनेक्टेड भी हो सकते हैं अदर सेलुलर ऑर्गेनेली से, जैसे कि माइटोकॉन्ड्रिया से, प्लाज्मा मेम्ब्रेन से, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से। और ये तीस से साठ परसेंट फॉर्म करते हैं, एवरेज फिफ्टी बोल सकते हैं साइटोप्लाज्मिक वैक्यूलर सिस्टम का, एंड टेन परसेंट फॉर्म करते हैं टोटल सेल वॉल्यूम का। एंड इसके पास एक फ्लूइड कंटेन करते हैं जिसको बोलते हैं एंडोप्लाज्मिक मैट्रिक्स। हमने ई आर की ultrastructure की बात की, उसके टाइप्स की बात की। अब हम बात करेंगे फंक्शंस ऑफ ई आर। तो बेसिकली इसके फंक्शन तीन पार्ट्स में हम पढ़ेंगे कि पहले तो हम पढ़ेंगे कॉमन फंक्शन इनके एस ई आर और आर ई आर के, फिर हम आर ई आर की देखेंगे स्पेसिफिक, फिर एस ई आर की। तो सबसे पहले कॉमन फंक्शंस, इंट्रासेलुलर ट्रांसपोर्ट में इनका रोल होता है। क्या होता है कि ई आर जो है एक्ट करता है सेल सर्कुलेटरी सिस्टम की तरह, ट्रांसपोर्ट करता है इनसाइड द सेल मटेरियल्स को with the help of carriers proteins, क्योंकि इसके जो एंजाइम होते हैं इसके सरफेस पे डिस्ट्रीब्यूट होते हैं। डायरेक्शन ऑफ फ्लो देखें तो आर ई आर से S E R, S E R से गोल्जी बॉडी, गोल्जी बॉडी से primary lysosome and then out of the cell यानी कि एक्सोसाइटोसिस। इसमें क्या होता है, बेसिकली प्रोसेस होती है, हम प्रोटीन को उसकी फाइनल साइट तक डायरेक्ट कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं protein sorting and protein trafficking. क्या होता है, कंटिन्यू करती है ई आर प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ में या फिर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के साथ में या फिर दोनों के साथ में। वो फ्लो बताता है कि इस रीजन में एक्टिव फ्लो होगा हमारा। एज साइटोस्केलेटन काम करती है ये कि मेजर कंपोनेंट है, मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करती है, डेफिनेट शेप देती है सेल को। सेग्रीगेशन अपरेटस की तरह कैसे काम करती है, बेसिकली डिवाइड करती है साइटोप्लाज्म को दो कंपार्टमेंट के अंदर, एक जो विद इन ई आर होगा और एक जो बिटवीन होगा ई आर सिस्टर्नी के बीच में। तो ये क्या करेगी, उन दोनों के बीच में एक्सचेंज ऑफ मटेरियल करेगी, वो by the help of diffusion या फिर एक्टिव ट्रांसपोर्ट हो सकता है। प्राइमरी लाइसोसोम की फॉर्मेशन करती है, इसके अंदर थर्टी टाइप के सिंथेटेज एंजाइम होते हैं जो साइट होते हैं, बेसिकली बायोसिंथेसिस करेंगे वेरियस बायोमोलिक्यूल्स की। प्लाज्मोडेस्मेटा वर्क करते हैं, जिसमें क्या होता है एक ट्यूबुलर एक्सटेंशन ये फॉर्म करते हैं जो सिंपल भी और ब्रांच भी हो सकती है, डेस्मोट्यूब्यूल्स बोलते हैं जिसको। तो वो क्या करता है, वो पास करता है थ्रू प्लाज्मोडेस्मेटा एंड कनेक्ट करता है ई आर को, ज्वाइनिंग जो एडजेसेंट जो प्लांट होते हैं उनको कनेक्ट करता है बेसिकली उनके ई आर को, और एक्सचेंज ऑफ मटेरियल।
हेल्प करता है उस चीज़ के अंदर। स्टोरेज में हेल्प करता है metabolic products of product store करने में, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, formation of cell plate, ATP synthesis में हेल्प करता है। तो बेसिकली हमारे कुछ कॉमन फंक्शन है। अब हम देखेंगे function of R E R. अब हम देखेंगे स्पेसिफिक function. प्रोटीन सिंथेसिस में हेल्प करता है। ये कैसे करता है कि डायरेक्ट जो रिलेशन होता है आरएनए कंटेंट और रेट ऑफ प्रोटीन सिंथेसिस के बीच में। जो आर ई आर वो दो डायमेंशन अरेंजमेंट प्रोवाइड करता है प्रोटीन की, जो इंक्रीज़ करती हैं राइबोसोम की, सॉरी, जो इंक्रीज़ करती हैं rate of proto rate of protein synthesis को। तो क्या होगा, ई आर मेम्ब्रेन जो होगी इन्वॉल्व होती है हमारी सिंथेसिस ऑफ प्रोटीन के अंदर, वो इंट्रासेलुलर भी वर्क करती है एंड एक्स्ट्रा सेलुलर यूज़ में भी वर्क करती है। और ये कलेक्शन और ट्रांसपोर्टेशन जो होता है प्रोटीन का, सिंथेसाइज प्रोटीन का, वो कैसे करती हैं ये फॉर्मेशन ऑफ ट्रांजिशन वेसिकल्स करके। फिर है हमारा फॉर्मेशन ऑफ न्यूक्लियर एनवलप। तो क्या होता है, जो हमारी न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है वो छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में ब्रेक हो जाती है प्रो लेट प्रोफेज तक, और फिर टीलोफेज जब आएगी तो हमारी क्या करेगी, वो कंटिन्यू करती है ई आर के साथ में, यानी कि मर्ज हो जाएगी ई आर एलिमेंट्स के साथ में, बेसिकली सिस्टर्नी के साथ में, और एक वो कंप्लीट टीलोफेज तक एक एनवलप फॉर्म कर देगी, रिफॉर्म हो जाएगी वो। फॉर्मेशन ऑफ एस ई आर कैसे करेंगे कि लॉस ऑफ राइबोसोम हो जाए रफ Endoplasmic reticulum से, तो हमारे स्मूथ वाले बन जाएंगे। फॉर्मेशन ऑफ ट्रांजिशन वेसिकल हमने देखा कि ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करती हैं प्रोटीन की, तो ये ट्रांसपोर्ट वेसिकल्स बनाते हैं जो कि मटेरियल लाइक प्रोटीन को गोल्जी बॉडी से लेके सिक्रेटरी वेसिकल तक ट्रांसपोर्ट करती हैं, पैकेजिंग में हेल्प करता है। अब हम देखेंगे specific function of S E R. Lipid synthesis में स्टेरॉइड हार्मोन जहाँ पे होंगे वहाँ पे ग्लाई ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म के अंदर। तो क्या होता है बेसिकली स्मूथ Endoplasmic reticulum हमने देखा कि लिपिड जो फॉर्मिंग सेल्स होती हैं, स्टेरॉइड फॉर्मिंग सेल्स होती हैं, बेसिकली टेस्टोस्टेरोन हो गया, कोर्टिकोइड्स हो गया बेसिकली, तो उसमें क्या होता है कि एस ई आर की जो अमाउंट है वो मोर अबंडेंट हो जाएगी as compare to other cells. Well develop S E R होगा, यानी कि उस सेल के अंदर लिपिड की, स्टेरॉइड हार्मोन्स की या फिर ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म, वो उनका रेट हाई है। ये नर्व इम्पल्स कंडक्शन में भी हेल्प करता है। जैसे कि हमारा जो एस ई आर होता है स्ट्राइटेड मसल फाइबर का, उसको हम क्या बोलते हैं, सार्कोप्लाज्मिक reticulum बोलते हैं। तो क्या होता है उसके अंदर वो क्या करता है बेसिकली नर्व इम्पल्स को ट्रांसमिट करता है सार्कोलीमा से लेके पूरी लेंथ ऑफ मसल फाइबर तक। जिसमें क्या होता है अगर हमारी जो मसल है वो कॉन्ट्रैक्ट कर रही है तो उसके अंदर रिलीज होते हैं कैल्शियम आयन, अगर वो जो है रिलैक्स कर रही है तो हमारे कैल्शियम आयन जो ट्रैप्ड हो जाते हैं। कौन ट्रैप करता है उनको? By the sarcoplasmic reticulum. And जो हमारा एस ई आर होता है वो डिटॉक्सिफिकेशन ऑफ ड्रग में हेल्प करता है, सिंथेसिस ऑफ एस्कॉर्बिक एसिड में हेल्प करता है, एंड कुछ एंजाइम ये कंटेन करता है जो रेगुलेट करते हैं basically initiation of fat oxidation. तो आज हमने Endoplasmic reticulum के फंक्शन, उसका ultrastructure देखा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe करें।